हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग मेजरमेंट यूनिट्स को चेंज करना सीखेंगे, किस तरह से चेंज किया जाता है। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। आज हम लोग दोस्तों मेजरमेंट यूनिट्स को किस तरह से चेंज किया जाता है, mm को इंच में किस, किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है, mm को सेंटीमीटर में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है, सारा आज हम लोग समझेंगे लाइव और उसके फॉर्मूले को भी समझेंगे हम लोग। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। ये जो है अभी हम लोग सबसे पहले mm को इंच में कन्वर्ट करेंगे, mm को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, mm को फीट में कन्वर्ट करेंगे और mm को मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो इसका फार्मूला क्या है सबसे पहले समझ लेते हैं। mm को अगर इंच में कन्वर्ट करना है तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे mm को इस तरह से आप लोगों को इस फॉर्मूले को याद रखना है दोस्तों। mm को भागा करना है 25.4 से। किससे भागा करना है? mm को 25.4 से भागा करोगे तो इंच निकल जाएगा। अभी एग्जांपल के लिए मैं करके बताता हूं आप लोगों को 200 का, ठीक है। सोचिए 200 mm है। अब 200 mm को हम लोग को क्या करना है, इंच में कन्वर्ट करना है, तो भागा कर देना है किसके साथ, 25.4 के साथ भागा कर देते हैं हम लोग। यहाँ पे कैलकुलेटर भी मैंने निकाल के रखा हुआ है। 200 भागा 25.4, आंसर कितना आ गया देखिए यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा 7.87 इंच, ठीक है। 200 mm कितना इंच होता है, 7.87 इंच। इस तरह से आप लोगों को निकालना है। अभी हम लोग फिर से क्या करते हैं, mm को सेंटीमीटर से कन्वर्ट कर, कर, कन्वर्ट करेंगे। तो किस तरह से mm को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, इसका फार्मूला है, mm को अगर सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो आप लोगों को क्या करना है, भागा करना है 10 के साथ। एग्जाम्पल के लिए हम लोग 200 mm है, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो 10 के साथ भागा कर देना है। तो यहाँ पे फिर से हम लोग कैलकुलेटर में आ जाते हैं, 200 भागा 10 तो कितना हो गया, 20 सेंटीमीटर, ठीक है। 200 mm बराबर 20 सेंटीमीटर। आपको ये वाला फार्मूला याद रखना है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, mm को फीट में कन्वर्ट करेंगे, mm को फीट में कन्वर्ट करेंगे। तो इसका फार्मूला क्या है, mm को फीट में कन्वर्ट करने के लिए mm को आपको भागा करना होगा 304.8 के साथ। अभी हम लोग इसको करके देख लेते हैं, 200 एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसको हम लोग को फीट में निकालना है 200 mm को, तो भागा कर देना है 304.8 के साथ। कैलकुलेटर में करके देख लेते हैं हम लोग, 200 भागा 304.8 तो कितना हो जाता है यह फीट में, 0.656 फीट।
ठीक है, दो सौ mm बराबर कितना फीट होता है, zero point six five six feet. इस तरह से आप फीट में निकाल सकते हैं। अब हम लोग मीटर में निकालते हैं इसको। अगर mm को, mm को मीटर में निकालना है तो आपको क्या करना है, भागा कर देना है वन थाउजेंड के साथ, वन थाउजेंड के साथ भागा कर देना है। कैलकुलेटर में आ जाते हैं हम लोग, फिर से कैलकुलेटर आउट हो गया, आ गया। फिर एग्जाम्पल हम लोग टू हंड्रेड ले लेते हैं, टू हंड्रेड एम एम है सोचिए, इसको हम लोग को मीटर में निकालना है तो क्या करेंगे, भागा कर देंगे वन थाउजेंड के साथ। टू हंड्रेड भागा one thousand, zero point two metre. Clear है दोस्तों, ये फार्मूला है इसका। mm को इंच में कन्वर्ट करने के लिए ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर से आपको भागा कर देना है mm को, जितना भी mm आए, मैं ये एग्जांपल के लिए बताया आप लोगों को। टू हंड्रेड mm को सेंटीमीटर में करना है तो mm को भागा कर देना है टेन के साथ, mm को फीट में करना है तो mm को भागा कर देना है तीन सौ चार पॉइंट आठ के साथ, mm को मीटर में करना है आप लोगों को कन्वर्ट तो mm को वन थाउजेंड के साथ भागा कर देना है और इस तरह से आपको निकल जाएगा कितना इंच है, कितना सेंटीमीटर है, कितना फीट है और कितना मीटर है, आप आसानी से निकाल सकते हो। अब हम लोग क्या करेंगे, सेंटीमीटर को कन्वर्ट करेंगे mm में, इंच में, फीट में और मीटर में। तो इसका फार्मूला क्या है, इसको आप ध्यान से देखिएगा, नहीं समझ में आया तो लास्ट में इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा दोस्तों। इसका फार्मूला है, सेंटीमीटर को अगर mm में आपको कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेंटीमीटर को गुना कर देना है टेन के साथ। ठीक है, अभी एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं कि यहाँ पे हंड्रेड सेंटीमीटर है सोचिए, तो गुना कर देंगे अभी हम लोग दस के साथ, तो हम लोग का mm निकल जाएगा। कैलकुलेटर में करके देख लेते हैं, हंड्रेड गुना टेन तो कितना हो गया, वन थाउजेंड एम एम। अब सेंटीमीटर को इंच में कन्वर्ट करेंगे तो इसका फार्मूला क्या है, सेंटीमीटर को आपको भागा कर देना है, अब भागा कर देना है टू पॉइंट फाइव फोर के साथ, इंच निकल जाएगा। तो इसका भी एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग, हंड्रेड सेंटीमीटर है सोचिए, तो भागा करेंगे टू पॉइंट फाइव फोर के साथ। इसको भी करके देख लेते हैं, हंड्रेड भागा टू पॉइंट फाइव फोर, इसका आंसर आ जा रहा है thirty nine point three seven inch. ठीक है, सेंटीमीटर को इंच में आप इस फॉर्मूले से कन्वर्ट कर सकते हैं। सेंटीमीटर को फीट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, सेंटीमीटर को फीट में कन्वर्ट करने के लिए आपको सेंटीमीटर को भागा करना पड़ेगा थर्टी पॉइंट फोर एट के साथ। थर्टी पॉइंट फोर एट के साथ आप भागा करोगे तो आपका फीट निकल जाएगा, कितना फीट है। तो हम लोग फिर से एग्जाम्पल के लिए हंड्रेड ले लेते हैं और भागा कर लेते हैं थर्टी पॉइंट फोर एट के साथ। इसमें करके देख लेते हैं हम लोग, हंड्रेड भागा थर्टी पॉइंट फोर एट, तो आंसर आ जा रहा थ्री पॉइंट टू एट फीट। ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर बराबर कितना फीट होता है, थ्री पॉइंट टू एट फीट। ये फार्मूला है, इसको याद रखना है। अब हम लोग को सेंटीमीटर को मीटर में अगर कन्वर्ट करना है, सेंटीमीटर को अगर मीटर में कन्वर्ट करना है तब हम लोग को क्या करना है, भागा कर देना है हंड्रेड के साथ। क्या कर देना है, भागा कर देना है हंड्रेड के साथ। तो अभी हम लोग फिर से ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, हंड्रेड सेंटीमीटर है सोचिए, इसको मीटर में कन्वर्ट करना है तो हम लोग को भागा कर देना है हंड्रेड के साथ। करके देख लेते हैं, हंड्रेड भागा हंड्रेड बराबर हो गया वन मीटर।
ठीक है, 100 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर, ये फार्मूला है, इसको आप लोगों को याद रखना है दोस्तों। अब हम लोग मीटर को कन्वर्ट करेंगे mm में, सेंटीमीटर में, इंच में और फीट में। इसको भी देख लीजिए आप लोग, इसका फार्मूला क्या है, इसको भी नोट करके रख, रख लीजिएगा दोस्तों। अगर आपको अभी मीटर को कन्वर्ट करना है, मीटर को कन्वर्ट करना है mm में, तो आपको क्या करना है, मीटर को भागा कर देना है 0.001 के साथ, भागा कर देना है 0.001 के साथ। क्लियर है? तो इसको अभी हम लोग मीटर को ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए। मोबाइल को इस तरफ रख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। अभी हम लोग मीटर को करके देख लेंगे। तो मीटर को करने के लिए एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं कि 2.5 मीटर है, सोचिए इसको mm में कन्वर्ट करेंगे तो भागा करेंगे हम लोग 0.001 के साथ। करके देख लेते हैं कैलकुलेटर में, 2.5 मीटर है, भागा कर लेते हैं हम लोग 0.001 के साथ। आंसर आ जा रहा है 357.14 mm। क्लियर है आप लोगों को? इस तरह से ये वाला फार्मूला है। अब मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे हम लोग। मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको भागा करना पड़ेगा 0.01 के साथ। इसका भी एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। अभी 2.5 मीटर है सोचिए, तो हम लोग भागा कर देंगे 0.01 के साथ। ठीक है, तो इसका सेंटीमीटर निकल जाएगा दोस्तों। अभी इसको क्लियर कर लेते हैं। 2.5 मीटर है, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए भागा कर देना है 0.01 के साथ, तो आंसर आ जाएगा 250 सेंटीमीटर। अब हम लोग मीटर को इंच में कन्वर्ट करेंगे। मीटर को इंच में कन्वर्ट करेंगे। मीटर को इंच में कन्वर्ट करने के लिए आपको भागा करना है मीटर को 0.0254 के साथ। तो एग्जाम्पल के लिए हम लोग फिर से ले लेते हैं 2.5 मीटर है, इसको इंच में कन्वर्ट करेंगे तो इसके साथ हम लोग को भागा करना है 0.0254 को। करके देख लेते हैं हम लोग, टू, 2.5 मीटर है, भागा कर लेते हैं 0.0254, आंसर आ गया 98.42 इंच। क्लियर है? ये इसका फार्मूला है मीटर को इंच में कन्वर्ट करने का। आपको भागा कर देना है 0.0254 के साथ। अब मीटर को फीट में करेंगे कन्वर्ट। मीटर को फीट में कन्वर्ट करने के लिए आपको गुना कर देना है 3.2808 के साथ। ये फार्मूला है दोस्तों, इसको आपको याद रखना पड़ेगा। अब फिर इसका एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग कि 2.5 मीटर है, गुना करना है हम लोग को फीट में कन्वर्ट करने के लिए 3.2808 के साथ। फिर से करके देख लेते हैं कैलकुलेटर में, 2.5 गुना 3.2808, तो इसका आंसर आ जा रहा है 8.202 फीट।
क्लियर है? तो ये हम लोग मीटर को mm में कन्वर्ट करने का फार्मूला है, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने का फार्मूला है, मीटर को इंच में कन्वर्ट करने का फार्मूला है और मीटर को फीट में कन्वर्ट करने का ये फार्मूला है। बीच वाला जो फार्मूला है इसको आप लोगों को नोट करके रखना है। अब इंच को हम लोग mm में, सेंटीमीटर में, मीटर में और फीट में कन्वर्ट करेंगे इंच को। इसको आप लोग अभी ध्यान से देखिएगा। अब इंच को अगर हम लोग को कन्वर्ट करना है तो इसका फार्मूला है, इंच को अभी हम लोग को गुना करना है mm में कन्वर्ट करने के लिए 25.4 के साथ। तो इंच हम लोग लेते हैं कि अभी सोचिए यहाँ पे 16 इंच है, 16 इंच है, इसको हम लोग को mm में कन्वर्ट करना है तो गुना कर देना है 25.4 के साथ, तो हम लोग का mm आ जाएगा 16 गुना 25.4, ठीक है, तो हो जा रहा है 406.4 mm, ठीक है, 406.4 mm होता है 16 इंच। अब इंच को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, इसके लिए हम लोग को इंच को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए गुना करना है 2.54 के साथ। तो फिर एग्जांपल के लिए हम लोग 16 इंच समझते हैं कि 16 इंच है, इसको अभी हम लोग को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो हम लोग को क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, गुना करना है 2.54 के साथ। 16 गुना 2.54, आंसर आ गया इसका 40.64 सेंटीमीटर। 16 इंच कितना सेंटीमीटर होता है, 40.64 सेंटीमीटर, ये फार्मूला है। अब इंच को हम लोग को मीटर में कन्वर्ट करना है, इंच को अभी हम लोग को मीटर में कन्वर्ट करना है, इसके लिए हम लोग को गुना करना है 0.0254 के साथ गुना करना है इंच को, जितना भी इंच हो। हम लोग एग्जांपल के लिए 16 लेते हैं, फिर से गुना करेंगे 0.0254 के साथ, तब हम लोग का आंसर मीटर में निकल जाएगा। अभी फिर से हम लोग करके देख लेते हैं, 16 गुना 0.0254, क्या करना है, 0.0254 के साथ गुना करना था, तो आंसर आ गया 0.4064 metre, M E T E R, metre. 16 inch कितना मीटर होता है, 0.4064 मीटर होता है, ठीक है दोस्तों, मीटर होता है। अब हम लोग क्या करेंगे, इंच को फीट में कन्वर्ट करेंगे। इंच को फीट में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, इंच को भागा करना है 12 के साथ। इंच को हम लोग को भागा करना है, यहाँ थोड़ा गड़बड़ हो गया है, 16 भागा 12, तो इसका आंसर आ जाएगा। हम लोग करके देख लेते हैं अभी, 16 भागा 12, तो हो जाता है हम लोग को 1.33 फीट, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को करना है दोस्तों। ये फार्मूला है, देखिए अगर आपको इंच को mm में करना है तो गुना कर देना है 25.4 के साथ, इंच को अगर सेंटीमीटर में करना है तो गुना कर देना है 2.54 के साथ, इंच को अगर मीटर में करना है तो इंच को गुना कर देना है 0.0254 के साथ, इंच को अगर फीट में कन्वर्ट करना है तो इंच को भागा कर देना है 12 के साथ। इस तरह से यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था तो मैंने इसको काट दिया है। इंच को आपको भागा कर देना है 12 के साथ, तो आ जाएगा 1.33 फीट। तो ये जो है ना दोस्तों, ये फार्मूला है, इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए आप लोग। इसी फार्मूले से आप लोग आसानी से mm को इंच में, mm को सेंटीमीटर में, mm को फीट में और mm को मीटर में कन्वर्ट कर सकते हो आसानी से दोस्तों।
ये फार्मूला है, इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, क्योंकि इतना ज़्यादा याद करके रख पाना मुश्किल है, तो इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा दोस्तों। मैंने ये एग्जाम्पल के लिए बताया है, जिसको कन्वर्ट किया, यहाँ पे आप कुछ भी डालकर इसके साथ भागा करोगे, गुना करोगे, तो आपको जो आंसर चाहिए वो आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों। वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।